प्रणाम भोजपुरिया जहान, प्लैनेट भोजपुरी में राउर स्वागत्बा, भोजपुरी दुनिया से जुडल सब खबर सबसे पहले पावे खातिर, चैनल के सब्सक्राइब करी जा और घंटी के बटन दबाई जा लोग तुकडो में तोड़ दिया नमशकार प्रणाम, hello to everyone जैसा कि मैंने आप लोग उसे प्रॉमिस किया था कि मैं शार्प एक बजे आउंगी लाइब और आप लोग उसे बात करूंगी but I'm really very sorry because shoot में थोड़ा time लग गया, इसलिए मैं थोड़ा time पे नहीं आप आई and थोड़ा network issue भी था, उसके लिए दिल से माफी चाहूंगी, उम्मीद है आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे एक अरसे बाद मैं live आ रही हूँ और Instagram पे live आई, उसके बाद सोचा अपने page को कैसे छोड़ सकती हूँ नए फिल्म की शूटिंग चल रही है जिसका नाम है राजा राजकुमार और आज शूटिंग का पहला दिन है तो यह और भी अच्छी बात हो गई मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है काफी दिनों बाद आप सभी लोग से बात करके यह ड्रेस इस वेरी नाइस प्रमोद कुमार ओजा जी यह मेरे नए फिल्म का लुक है इन इस इंडियन वेश भूशा मैं इस वक्त मिर्जापूर जो की विंध्याचल विंध्याचल मंदिर का नाम आप लोगों ने सुना होगा यहां पे ही शूट कर रहे हूँ और बहुत लगी फील कर रहे हूँ कि यह जस्ट मंदर के बगल में हम लोगों की शूटिंग चल रही है और यह देखो मेरी है दिदी और यह रही है दिदी से हाइ टो एब्रिवाण और यह रहे मेरे दादा है अब्रिवां इंग्लिश में इक अवर्ट को लो दो यह मेरे दादा है कॉमेडी है इस वक्त हम लोग गाडी में बैठके और गोपी दादा एकदम सुबह सुबह नारियर पानी और फुरूट्स सब चीज लेके रेडी रहते हैं और मेरा बहुत ध्यान रखते हैं जिसके लिए I'm so thankful और जो जो चीजे मुझे पसंद दी है वो जबरदरस्ति खिलाते हैं एक भी मैंने चाहे वो Instagram हो चाहे वो Facebook हो चाहे Facebook पेज हो कहीं भी मैंने अपने लिए negative चीजे नहीं आप लोगों से आप लोगों की comments के जरीये देखा है जिस पगले को दिल से चाहा ना जाने क्यों मोल लिया इस बच्चे दिल को बेदर दी ही ने दो टुकडों में तोर दिया इस बच्चे दिल को बेदर्दी ने दो टुकडों में तोड़ दिया खुद को लुटाई बैठे थे जिसके मिजाज पर मरते थे सच में उसके हर अन्दाज पर हमको ठुकरा करके उसने गहरू से रिष्टा जोड़ लिया इस बच्चे दिल को बेदर्दी ने दो टुकडों में तोड़ दिया वो मैटर नहीं करता है क्योंकि हम जो भी करेंगे वो सब यहाँ ही मिलता है चाहे पाप हो चाहे पुर्ने हो इसलिए दूसरे को बोलके क्या फाइदा है सब को सिश्वर्ग पे छोड़ना चाहिए जो होगा सब भगवान देखेंगे फर्क क्या रह जाएगा जब मैं और सामने वाला सामने वाला जो किये मेरे साथ अगर वो मैं भी करती हूं तो हम दोनों में कोई फर्क नहीं रह जाएगा इसलिए खुश रहें सब सब खुश रहें अपने अपने दुनिया में और क्या कभी ना कभी इंसान जब अकेले होता है ना चाहे कहीं भी इंसान अकेले बैठता है या कुछ समय कुछ सोच में वैतीत करता है अपना समय तब रिया किया है क्या थांक्यू सो मच अनुगर जी बट कुछ कमेंट कर नहीं सकती इन सब चीज़ों पर चुप रहने में भलाई है देखिए यहां शूट पर आ गई हूँ और यह लोग कैसे मैं दिखाती हूँ यह देखिए यह मेरी continuity फोटो ले रहे हैं मैं लाइव आई भी थी यह है इस फिल्म के हीरो दिदेश जी और यह हमारी पहली फिल्म है I hope आप लोगों को यह फिल्म बहुत अच्छी लगए बहुत अच्छी लगए और आप जितना प्यार देते हैं अक्ष सारे टेकनिसियन टीम एंड डिरेक्टर पुरू सर हमारे राइटर साब बहुत अच्छे हैं और हम लोग सभी लोग मिलके एक अच्छी फिल्म देने की शुरुआत के बहुत अपको लोगों इसलिए हम लोगों पर आशिगवात बनाया है रख्के आपके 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 मैं आ गई हूँ और यह हमारे डिरेक्टर सर है आज हम लोगों का पहला तेल है उमीद है सर यह फिल्म बहुत अच्छी बन जाईगी और सबों का आशिरबाद हम पे बनाएगी बाई सी यू ओल अच्छी बनाएगी